पति पत्नी के पवित्र रिश्ते का सुरक्षा कवच है Karwa Chauth. पति की लंबी आयु की कामना का पर्व है Karwa Chauth. खुशहाल विवाहित जीवन का पर्व है Karwa Chauth. अब के बाद दुर्लभ संयोग में आया Karwa Chauth. सौ साल बाद Karwa Chauth पर महासंयोग। Karwa Chauth पर सुहागन महिलाएं क्या करें क्या नहीं, देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Kavita राणा। अखंड सौभाग्य की प्राप्ति का प्रतीक है Karwa Chauth. एक ऐसा महापर्व है जो प्रत्येक सुहागन महिला के लिए इसलिए विशेष है क्योंकि देखिए इसी दिन Karwa Mata से सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु की कामना करती हैं। करवा माँ के आशीर्वाद से ही पति पत्नी के टूटे रिश्ते भी जुड़ जाते हैं और Karwa Mata की कृपा से ही लोगों के वैवाहिक जीवन में खुशियों की बहार आ जाती है। इस बार का Karwa Chauth कई मायनों में खास है और जो कि देखिए एक नवंबर को Karwa Chauth का व्रत रखा जाएगा और ऐसे में आपका ये जानना जरूरी है कि इस दिन सौ साल बाद जाकर कई ऐसे दुर्लभ संयोग भी बन रहे हैं जो इस व्रत की महत्ता को बढ़ा देगा। वैवाहिक जीवन के लिए सुख समृद्धि और पुण्य का फल मिल सके, इसके लिए वैवाहिक जोड़ा माँ करवा की पूजा आराधना करता है और इसी दिन देखिए खासकर सुहागन महिलाएं निर्जला व्रत भी रखती हैं। चांद के दीदार के साथ ही अपने व्रत को खोलती है और ऐसे में इस बार का जो Karwa Chauth कितनी शुभता लेकर आ रहा है आप लोगों के जीवन में, शुभ मुहूर्त क्या कहता है और संध्या बेला में चांद कब दिखेगा, इसको लेकर दैवज्ञ डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी जी ने क्या कुछ जानकारी दी, सुनिए।
Karwa Chauth पर सौ साल बाद बन रहा महासंयोग, जानिए क्या है इस बार का शुभ मुहूर्त। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। हिंदू धर्म में Karwa Chauth का विशेष महत्व है। इस खास दिन पर सुहागिन महिलाएं पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखती हैं। ये दिन सुहागिन महिलाओं के लिए बहुत खास होता है। Karwa Chauth पर महिलाएं व्रत रखने के साथ साथ पूजा अर्चना भी करती हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को Karwa Chauth का त्योहार मनाया जाता है। इस पर्व में चंद्रमा काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि महिलाएं दिन भर निर्जला उस उपवास रखकर शाम को चंद्रमा निकलने के बाद ही अपना उपवास खोलती हैं। Karwa Chauth से जुड़ी कई हमारे यहाँ मान्यताएं हैं और परंपराएं भी हैं जो इसे और खास बनाती है। Karwa Chauth का त्योहार मुख्य रूप से पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, गुजरात और राजस्थान आदि राज्यों में मनाया जाता है। माना जाता है कि ये व्रत रखने से वैवाहिक जीवन में भी सुख बना रहता है। इस बार सौ साल बाद Karwa Chauth पर महासंयोग का निर्माण हो रहा है। आपको बता दें इस महासंयोग के बारे में कि यह बड़ा अद्भुत है। कब मनाया जाएगा Karwa Chauth, आप जान लीजिए, और कब से मनाया जा रहा है। महाभारत काल से ही Karwa Chauth का व्रत रखने की परंपरा है। तब से लेकर आज तक इस व्रत को नियमानुसार रखा जाता है। वहीं इस साल चतुर्थी तिथि इकतीस अक्टूबर की रात्रि में ग्यारह बजकर दो मिनट से शुरू हो रही है, जिसका समापन अगले दिन यानी एक नवंबर की रात दस बजकर उनसठ मिनट पर होगा। उदया तिथि के अनुसार एक नवंबर को Karwa Chauth का व्रत रखा जाएगा। कब होगा चंद्रोदय? एक नवंबर दो हज़ार तेईस यानी Karwa Chauth की रात्रि आठ बजे चंद्रोदय होगा। Karwa Chauth Pooja मुहूर्त जो है वह सायं पांच बजकर छत्तीस मिनट से लेकर छह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा और अमृतकाल सायं सात बजकर चौंतीस मिनट से नौ बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। इस समय आप चंद्रमा को देखकर व्रत का पारण कर सकते हैं। यह समय काफी शुभ रहने वाला है। शुभ योग का हो रहा है निर्माण। इस बार Karwa Chauth सुहागिन महिलाओं के लिए बेहद खास रहने वाला है। इस बार सौ साल के बाद चंद्रमा में मंगल और बुध एक साथ विराजमान है, जिस कारण बुध आदित्य योग बन रहा है। इस, इसके अलावा Karwa Chauth के दिन शिव योग या शिववास और सर्वार्थ योग भी बन रहा है। इसीलिए इस साल का Karwa Chauth काफी शुभ रहने वाला है। जो महिलाएं इस दिन व्रत रखकर चंद्रमा को अर्घ देंगी उनकी मनोकामनाएं जरूर पूरी होंगी। साथ ही वैवाहिक जीवन में सुख बना रहेगा। मान्यता है कि Karwa Chauth के दिन मां गौरी और भगवान शिव के साथ गणेश भगवान का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। Karwa Chauth की पूजा विधि भी नोट कर लीजिए और जान लीजिए। Karwa Chauth के दिन स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्रों को धारण करें, फिर व्रत का संकल्प लें। इस दिन निर्जला व्रत रखें। बाद में आप अपनी पूजा की सामग्री को एकत्रित करें। इसके बाद घर के मंदिर की दीवार पर गेरुए से फूल फलक बनाकर करवा का चित्र बनाएं। फिर शाम के समय फलक वाले स्थान पर चौकी रखकर लाल रंग का साफ वस्त्र बिछाएं। फिर भगवान शिव और माता पार्वती की तस्वीर वहां स्थापित करें। आप अपनी पूजा की थाली में दीप, सिंदूर, कुमकुम, रोली, करवे में जल भर कर रखें। फिर Karwa Chauth व्रत की कथा सुने। रात में चांद निकलने के बाद चंद्रोदय की पूजा करें और अर्घ दें। इसके बाद ही पानी पीकर अपना व्रत खोलें। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। तब तक के लिए नमस्कार।
तो पूरे दिन निर्जला व्रत रखकर रात्रि में चंद्रमा के दर्शन का इंतजार करना, जी हाँ, ये जो समय होता है इसमें एक एक सेकंड निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। और ऐसे में पूरे दिन व्रत रखते हुए भी कई दफा कुछ ऐसी गलतियां हो जाती हैं जिसके चलते Karwa Chauth का जो व्रत होता है वो खंडित भी हो जाता है। ऐसे में किन चीजों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है ताकि तपस्या में किसी भी तरह की कोई बाधा ना आए। आइए जानते हैं Karwa Chauth व्रत को खंडित होने से कैसे बचाएं। पहली बात तो ये है कि Karwa Chauth व्रत निर्जला रखा जाता है। इस दिन देखिए अन्न और जल ग्रहण बिल्कुल नहीं होता है, वरना व्रत टूट जाएगा और आपको व्रत का फल भी बिल्कुल नहीं मिलेगा। दूसरी बात ये कि Karwa Chauth के व्रत में सोलह श्रृंगार करने का बहुत ही ज्यादा महत्व है और इसलिए महिलाएं इस दिन खूब श्रृंगार करके ही दुल्हन की तरह तैयार होती हैं। लेकिन ध्यान रखें कि इस दिन किसी को भी खुद के इस्तेमाल किए गए सुहाग का सामान ना दें। तीसरी बात यह कि Karwa Chauth में चंद्र दर्शन के बाद ही, चंद्रदेव को अर्घ देने के बाद ही व्रत का पारण किया जाता है, यानी कि खोला जाता है। और बिना चांद देखे Karwa Chauth का व्रत कभी नहीं खोला जाता है। और यदि किसी कारणवश शहर में चांद ना दिखे तो ज्योतिष उपाय करके पूजा और अर्घ दे और उसके बाद ही पारण करें। चौथी बात ये कि Karwa Chauth व्रत पर महिलाओं को दिन में तो सोना बिल्कुल नहीं चाहिए, क्योंकि व्रत रखकर सोने से व्रत का फल प्राप्त बिल्कुल नहीं होता। देखा जाए तो व्रत निष्फल भी हो जाता है और दोष भी लगता है। हालांकि देखिए बीमार लोग या फिर गर्भवती महिलाएं आराम कर सकती हैं। पांचवी बात यह कि Karwa Chauth व्रत बिना कथा सुने पूरा नहीं होता है। यदि कथा नहीं सुनेंगे तो व्रत का पूरा का पूरा फल नहीं मिलेगा, तो लिहाजा पूजा के बाद ही कथा जरूर पढ़ें और सुनाएं भी। तो इस बार का ये Karwa Chauth आपकी शादीशुदा जीवन में खुशियां लेकर आए, प्रेम लेकर आए और सकारात्मक ऊर्जा लेकर आए, हम भी यही उम्मीद करते हैं।